Doctor Sadia Alvi and welcome to my channel. आज हम बात करेंगे pregnancy में अगर आपकी हार्ट बीट बहुत ज़्यादा है और आपके दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है तो इसकी क्या वजूहात हैं और किन वजूहात की वजह से आपकी दिल की धड़कन तेज़ होती है और इसको कम करने के लिए, इसको नॉर्मल लाने के लिए आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि आपकी अगर दिल की धड़कन ज़्यादा बढ़ी हुई है तो इसकी क्या वजूहात और अलामा जो है वो रीज़न हैं। अगर आप टेंशन ज़्यादा लेती हैं, अगर आप एंजाइटी आपके अंदर ज़्यादा है तो उस वजह से क्या होगा कि आपकी जो हार्ट बीट है वो ज़्यादा होगी, आपकी दिल की जो धड़कन है वो तेज़ होगी और आपको फ़ील होगा कि आपका जो दिल है वो ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा है। अगर आप चाय का ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं, आप कॉफ़ी का ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं, कैफ़ीन का ज़्यादा इस्तेमाल करना और ज़्यादा एक्सरसाइज़ करना, तेज़ तेज़ चलना, तो ये सब वजूहात होती हैं जिसकी वजह से आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है। इसी तरह अगर गर्मी ज़्यादा है, गर्मी का सीज़न है और आप गर्मी में काम कर रही हैं या बाहर से बंदा आता है <clears throat> गर्मी से, तो उस वजह से भी आपकी जो हार्ट बीट है वो ज़्यादा हो सकती है। अगर आपकी दिल में बहुत ज़्यादा घबराहट और बेचैनी है तो उस सूरत में आपको अपने डॉक्टर से भी चेक करवाना चाहिए ताकि पता चले कि कोई दिल का मसला तो नहीं है। तो अगर आपकी ईसीजी बिल्कुल नॉर्मल है और फिर भी आपकी हार्ट बीट तेज़ हो जाती है तो उस सूरत में आपने क्या करना है, आपने पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करना है, अपने आप को पुरसकून रखना है, आपने योगा करना है, उसमें आपने आराम आराम से सांस को अंदर लेके जाना है और बाहर खारिज करना है ताकि आपकी स्ट्रेस और एंजाइटी जो है वो कम हो। इसी तरह आपने जो है चाय का इस्तेमाल कम करना है, कॉफ़ी का इस्तेमाल आपने कम करना है, ज़्यादा मिर्च मसाले और तली हुई चीज़ से आपने परहेज़ करना है। इसी तरह अर्के गुलाब आप जो है दो से तीन चम्मच आप डेली पी सकती हैं। संदल का शरबत ये आपको किसी भी जो हर्बल जो डॉक्टर होते हैं वहाँ से आपको मिल जाता है। संदल का शरबत आप इस्तेमाल करें, वो भी काफ़ी अच्छा है दिल की धड़कन को बेहतर बनाने के लिए और दिल की घबराहट को कम करने के लिए काफ़ी अच्छा है। इसी तरह आप जो गुलाब है उसके फूलों का शरबत आप बना के ख़ुद घर में इस्तेमाल कर सकती हैं और सेब का इस्तेमाल आप कर सकती हैं, सेब का मुरब्बा आप इस्तेमाल कर सकती हैं, ये भी आपके दिल की धड़कन को बेहतर बनाता है। लेकिन अगर आप डायबिटीज़ की पेशेंट हैं तो फिर आप मुरब्बा इस्तेमाल न करें, सिर्फ सेब का भी आप इस्तेमाल जो है वो कर सकती हैं। इसी तरह मैं आपको एक सफ़ूफ बताने लगी हूँ, वो आप खुद ही घर में तैयार करें। उसमें आपने सब्ज़ इलायची थोड़ी सी ग्राइंडर करनी है और इसी तरह आपने जो देसी जो गुलाब होता है उसकी पत्तियाँ आपने ग्राइंडर करनी है और उसमें थोड़ी सी आपने मिश्री डाल लेनी है। इन तीनों चीज़ों को आपने अच्छी तरह बारीक ग्राइंडर कर लेना है और सुबह दोपहर शाम एक एक चुटकी आपने लेनी है। इससे आपकी तबीयत में काफ़ी ताज़गी आएगी, आपको काफ़ी अच्छा फ़ील होगा और आपकी जो दिल की धड़कन है वो भी काफ़ी हद तक जो है वो बेहतर होगी। दूध का आप इस्तेमाल कर सकती हैं और पानी बहुत ज़्यादा गर्म पीने के लिए इस्तेमाल ना करें, बल्कि थोड़ा जो ठंडा पानी है वो आप इस्तेमाल कर सकती हैं। और बाकी जो ज़्यादा मिर्च मसाले वाली चीज़ से आपने परहेज़ करना है। अगर आपकी हार्ट बीट बहुत ज़्यादा तेज़ रहती है तो तेज़ तेज़ कदमों के साथ आपने नहीं चलना और अपने आप को थोड़ा सा पुरसकून रखें, ज़्यादा टेंशन डिप्रेशन जो है वो आप ना लिया करें। तो I hope कि ये छोटी छोटी टिप्स हैं जो कि आपके ज़रूर काम आएंगी और वीडियो अच्छी लगे तो आपने लाइक कर देना है, चैनल को भी आपने सब्सक्राइब कर लेना है ताकि मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। Thanks for watching.